ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं मकर राशी वालू हो जाओ ते यार क्योंकि अब आपको धगवान शनीदेव के असिरवास से 25 फरवरी से 28 फरवरी याने कि इन 4 दिनों में मिलने वाली हैं 5 बड़ी इन चार दिनों में आपको धन लाब के साथ नौक रेवी जा दोस्तो आपको बता दे भगवान शनीदेव के असिरवास से 25 फरवरी से 28 फरवरी याने कि इन 4 दिनों में बन रहें सश योग में आपके किसमत चमक जाएगी भगवान शनीदेव इन 4 दिनों में आपके उपर सबसे अधिक महरबान रहने वाले हैं जिससे कि यह चार दिनों को जो समय है आपके लिए भग्या हो दैका समय होने वाला है जा दोस्तों यह है वह समय होगा जब आपके जीवन में बड़ा परिवर्तन होगा अनेक प्रकार की बड़ी-बड़ी खुशकवरियां और अंतर तक इस वीडियो को आप पूरा देखें बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिस ना करें कोकि यह वीडियो आपके लिए बहुती महत पर पूर्ण रहने वाली हैं दोस्तों वीडियो का अगे सुरू करें सबस्पहला आप सरे रिक्वेस्ट करते हैं भगवान शनीदेव के सच्च वक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी करें और कमेंट स्बोक्स में जैशनीदेव अवश्य लिखें जिससे भगवान शनीदेव का शिरवाद आपको सीदे प्राप्त हो सके जड़े दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपकी राशी वालों के लिए भगवान शनीदेव के अशिरवाद से 25 वरवरी से 26 वरवरी यानि किन चार दिनों का यह बहत पापोड़े समय दोस्तों यह समय आप कड़ी महनत वे परिश्रम से सब कुछ हासिल कर सकते हैं जिसकी आपने तमन्ना की है बड़े बुजुर्गों का इशने और आशिरवाद इस समय आपके जीवन की सबसे बड़ी पुंजी रहेगी घर परिवार के साथ समय वेतित करने से मन बहुती प्रफुल लित रहेगा समय की गती आपके पक्ष में रहेगी शामाजिक दाइरा बढ़ेगा पिछले कुछ समय से चल रही किसी समस्य का समाधान मिलने से आपको यह समय राहत मिलेगी कोई बड़ा निवेस करने के लिए भी समय आपके लिए बहुती उत्तम है दोस्तों साथे साथ यह समय महमानों के आगमन से आव भगत में खुशनुमा समय व्यतीत होगा उपहारों का आदान प्रदान भी इस समय रहेगा आपका बजट भी बिगड़ सकता है परंतु फिर भ अवर्ग अपने भविश्य संबंदी योजनाओं के प्रती काफी गंभीर रहेंगे दोस्तों साथे साथ यह समय किसी सम्मेलन या फिर समारों में जाने का आपको अवसर भी प्राप्त होगा तता सम्मान के साथ आपकी आव भगत मी रहेगी संतान संबंदी कार्य जैसे वि यह समय उर्जा जोस और उमंग से आप पणी पूर रहेंगे बच्चों के साथ धहरे रखते हुए आप वहवार करें जिससे वे आपके कायल हो जाएंगे के प्रकार के खर्चों का भी यह समय है परन्तु आप मैनेज कर लेंगे अपनों के साथ मन औरंजन में भी समय व्यत करतीत होगा कहीं से कोई सुब समाचार भी प्राप्त होगा कार्रे कुसलता के दम पर आप वह उपलब्दी हांसिल कर लेंगे जिसकी कभी आपने तमन्ना की थी दोस्तों साते साथ ध्यान रखें कि इन सब किरिया कलापों के बीच आपका कोई महत्पपूर कार्रे भी छू आवशक है आर्थिक कश्मकस भी रह सकती है कहीं वी धन संबंदी निवेस सोच समझ कर ही आपको करना है क्योंकि पैसा वापस मिलना बहुत मुश्किल रहेगा विध्यारतियों को अपने प्रतियोगी परिक्षा संबंदी पढ़ाही में अधिक ध्यान देने की आवशकता ह दोस्तों साथी साथ यह समय सब कुछ ठीक रहते हुए भी आपको कहीं न कहीं रित्ता का एहसास होगा और अगर मनन करेंगे तो इसकी वज़े कुछ भी नहीं रहेगी अपनी भावनाओं पर तिरोध वे नियंतर रखें क्योंकि इसके प्रवाब से कुछ संबंदी भी खर हो सकते हैं परन्तु जल्द ही परिस्टितियां कुछ प्रतिकूल हो सकती हैं फिजूल खर्ची से बचें तता घरेलू खर्च का संतुलित बजट बनाना भी आपके लिए अतियावशक हैं कोट केस संबंदित मामलों में कुछ अर्चने भी आ सकती हैं रिस्तेदारों के वहवार करते समय आप साफधानी बढ़ते हैं आपके मुह से कोई ऐसी बात निकल सकती हैं जिससे संबंद खराब होने की भी आशंका है इसलिए आपको अपने गुस्से वे आवेस पर जरूर निंतन करना चाहिए किसी पर अत्यादिक भरोसा या विश्वास करना नुक्सा दायक हो सकता है बहतर होगा कि आप अपने निर्णे ही सरवोच रखें घर के वरिष्ट सदस्यों के स्वास्त का भी ध्यान रखना आपके लिए आवश्चक है दोस्तों बात अगर आपके लव लाइफ की करें तो यह समय परिवारिक वातावरण में आपसी तालमेल वे समा हैं प्रसंग बदनामी वे अपयस का कारण बन सकते हैं इसलिए थोड़ा सावधान रहें साति साथ कामकाज में चल रही सिथिलता का प्रभाब परिवारिक जीवन पर आप ना पढ़ने दें जीवन साती तथा बच्चों का उन सहयोग आपको प्राप्त होगा दोस्तों सात सात यह समय परिवारिक शुक्षांती बनी रहेगी शंतान की शिक्षा वे केरियर संबंदी गती विदियों में आप शहयोग दे पाएंगे घर परिवार में आपसी सोहर्द तथा प्रेम बना रहेगा विपरीद परिस्तितु के कारण प्रेम संबंदों के उजागर होने की भी इस समय संभव ना है प्रेम जीवन के दृष्टी कौन से यह समय आपके लिए बहुती मिला जुला साबित होने वाला है दोस्तों बात अगर आपके विवसाय और केरियर की करें तो यह समय नौकरी शिक्षा और कारोबार में जादा मेहनत और परिश्रम की आवश्यक्त नौकरी पेशा व्यक्ति भी किसी भी ऐ प्रिचित व्यक्ति के साथ वहवार करते समय सावधानी बरतें कामकाज को आप पूरी गंभीरता वे संजिदगी से लेंगे इस समय यह ध्यान रखना आवश्यक है कि कहीं आपके ट्रेड शीक्रेट्स लीक तो नहीं हो रहें पार् कर चितर में क्वांटिटी के चक्कर में क्वालटी के साथ किसी प्रकार का समझोता आप ना करें कोई बड़ा ओडर आपके हाथ से निकल सकता है या फिर डील भी कैंसिल हो सकती है नौकरी पेशा लोगों के लिए नौकरी में बॉस वे अधिकारी आपके काम से काफी संतु है जिससे आपको खुसी का बहुत अनुभव होगा शाती सात मशीनरी नई तकनीकी आदी का प्रियोग सफल रहेगा लंबित चल रहे कोट केस संबंदी मामलों के पूरा होने का समय आगया है शरकारी शेवारत व्यक्ति किसी उल्यन में भी पढ़ सकते हैं दोस्तों साती सा में वैपार में नई पार्टियों तथा नई लोगों से व्यवसाइक संबंद इस्थापित करने से पहले सोच विचार आप अवश्य करें किसी की बातों में आकर आपका अहित भी हो सकता है नोकरी में सैक कर्मी आपके विरुद उच अधिकारियों के भी कान बह सकते हैं इ दोस्तों बात अगर आपके स्वास्थ की करें तो यह समय मौसमी बीमारियों से सतर करहना आवश्यक है अपनी दिंचरिया एकदम सुवेवस्तित रखें घर के बड़े बुजुर्गों को स्वास्थ संबंदी परिसानिया रह सकती हैं स्वास्थ संबंदी लापरवाही बि तो स्वास्थ ठीक रहेगा लेकिन किसी पुरानी बीमारी के प्रती सचेत रहने की आपको अति आवश्यक्ता है दोस्तों साथी साथ आपको अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए नियमित योग और प्रणयाम का शहरा लेना होगा इससे आपका स्वास्थ बहुती अच्छा रहेगा